Women's hockey 5s world cup चल रहे हैं, जिसका आज फाइनल मैच खेला जाएगा इंडिया वर्सेस नीदरलैंड के बीच में, और ये मैच आज शाम नौ बजकर पचास मिनट पर खेला जाएगा। तो इस मैच के बारे में मैं आपको बहुत सारी इंटरेस्टिंग फैक्ट्स बताने वाला हूं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को भी लाइक करें। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विशाल राणा और आप देख रहे हैं Pahadi Brothers Official sports channel. दोस्तों, भारतीय महिला हॉकी 5s में अभी तक अनबीटन रही है। अपने पूल मैचेस में, क्वार्टर फाइनल में और सेमीफाइनल में शानदार परफॉर्मेंस देकर आई भारत की टीम फाइनल पहुंच गई है। भारत ने पूल मैचेस में बस एक पोलैंड थी जिसने भारत को टक्कर दी थी, क्योंकि भारत उसमें सिर्फ एक गोल डिफरेंस से जीता था। उसके बाद तो भारत ने यूएस, नामीबिया को पूल मैचेस में खदेड़ डाला और फिर जब क्वार्टर फाइनल आया तब लगा शायद न्यूजीलैंड की टीम बहुत टक्कर देगी। न्यूजीलैंड ने अपने मैच शुरू होने से पहले ही एक अपना कल्चर भी दर्शाया, काफी अच्छा डांस भी करा, परफॉर्मेंस दी, जिसको देखकर लगा कि आज तो न्यूजीलैंड पता नहीं क्या ही उखाड़ देगी, मतलब भारत को काफी ज्यादा खतरा हो गया ऐसा लगा मुझे देखकर। लेकिन जब मैच शुरू हुआ तो पहला गोल न्यूजीलैंड ने दाग दिया, तो फिर उसने वही डांस किया एक खिलाड़ी ने, तब ऐसा लगा कि शायद न्यूजीलैंड की टीम कहीं जीत ना जाए। लेकिन भाई उसके बाद जो भारत की परफॉर्मेंस देखने को मिली है, 10 गोल डिफरेंस से हम जीते हैं, 11-1 का फाइनल स्कोर रहा था। तो मानो भारत ने वन साइडेड डोमिनेंट किया इस गेम में और न्यूजीलैंड को बाहर किया। इसके बाद फिर जब मैच हुआ कल रात लगभग 11 बजे के आसपास साउथ अफ्रीका के खिलाफ, तो वो मैच भी भारत के लिए काफी इंटरेस्टिंग रहा। साउथ अफ्रीका ने थोड़ी टक्कर तो दी थी, 2-3 गोल करे, लेकिन भारत ने जो जवाब में गोल पर गोल दागे, ऋतुजा जी, दीपिका जी, मुमताज खान, सारे खिलाड़ी मानो ऐसे खेल रहे थे जैसे उन्हें चाह है अपने फाइनल में जाने की। और इस मैच के इंटरव्यू के बाद भी हमारी भारतीय महिला बहुत इमोशनल हो रखी थी। उनसे जब बात की गई तो उन्होंने कहा कि सारी टीम ने अच्छा खेला है, पूरी टीम की यूनिटी अच्छी है, उसके कारण हम जीते हैं इस मैच को। ठीक है, तो भारत फाइनल पहुंच गया है। लेकिन दूसरी साइड नीदरलैंड की टीम भी पहुंची है फाइनल में, और नीदरलैंड की टीम की परफॉर्मेंस अगर मैं आपको बताऊं पूल मैचेस में, भाई भारत से 2 गुना ज्यादा अच्छी परफॉर्मेंस दी है। ओमान के खिलाफ 21-1 गोल डिफरेंस से जीते हैं। फिजी के खिलाफ नीदरलैंड की टीम ने बहुत शानदार परफॉर्मेंस किया। पोलैंड के खिलाफ जब खेले अपने नॉकआउट मैचेस में नीदरलैंड की टीम, तो पोलैंड को पोलैंड ने थोड़ी सी टक्कर दी, 3-1 का स्कोर रहा, बट फिर भी नीदरलैंड की टीम 2 गोल डिफरेंस से जीती है पोलैंड से। तो नीदरलैंड भी फिलहाल अनबीटन है अपने आ, पिछले 5 मुकाबलों में। तो ये जो फाइनल मैच होगा ना, ऐसा मानो कि टॉप 2 टीम्स के बीच में होने वाला है, और अब पता चलेगा कि फर्स्ट कौन आएगा, सेकंड कौन आएगा, क्योंकि नीदरलैंड ने वन साइडेड मैच जीते हैं सारे के सारे ग्रुप स्टेज में और नॉकआउट्स में, और भारत ने कहीं ना कहीं पोलैंड और साउथ अफ्रीका ने थोड़ी टक्कर दी है, बट जीते हम भी हैं, बट अब देखना ये बहुत दिलचस्प रहेगा, क्या नीदरलैंड को हम हरा पाएंगे? आप जानते ही हो नीदरलैंड हॉकी में कितना अच्छा खेलती है, फिर वो चाहे हॉकी 11 की बात कर लो या फिर अब हॉकी 5s की बात कर लो, मेंस या वुमेन्स की बात कर लो। तो आज जो फाइनल मैच खेला जाएगा नौ बजकर पचास मिनट पर, बहुत अहम, बहुत इंपॉर्टेंट और जोरदार होने वाला है। ठीक है, रिजल्ट कुछ भी हो सकता है। हॉकी 5s है, बहुत क्विक गेम है, बहुत ज़्यादा गोल्स आते हैं, अनप्रिडिक्टेबल है, कोई भी जीत सकता है, तो निराश होने की ज़रूरत नहीं है। जो भी लास्ट में रिजल्ट रहेगा, बस ये मानिए कि भारत ने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया है और आने वाले कुछ सालों में हम ज़रूर इस पे डोमिनेट ही करेंगे। अब मेंस के जो वर्ल्ड कप है वो 28 तारीख से शुरू हो जाएंगे, यानी कि कल से शुरू हो जाएंगे, और मेंस भी बहुत अच्छी है हॉकी 5s में। ठीक है, तो वो हो गया मेंस के लिए। लेकिन जो आज मैच होना है ना, उसमें भाई बहुत मज़ा आएगा और मैं अभी से ही इंतज़ार कर रहा हूँ उस मैच का। वैसे आज टेनिस की मैं अपडेट दे दूं, रोहन बोपन्ना जी का फाइनल मैच भी खेला जाएगा 3 बजे, तो मैं उसकी भी लाइव कमेंट्री करूंगा। तो आप हमारे साथ दोनों मैचेस में ज़रूर सपोर्ट करिएगा इंडिया को। भाई हम भी निस्वार्थ पूरा सपोर्ट कर रहे हैं, लाइव कमेंट्री कर रहे हैं, वॉचिंग चाहे कितनी भी कम हो, बट हमने सारे मैचेस कवर किए हैं। तो आप भी हमारे साथ जुड़िए, थोड़ा सा सपोर्ट हमारे साथ भी मिलकर इंडिया टीम को करिए, क्योंकि आज हमें वर्ल्ड कप लिफ्ट करना है, हमारी वुमेन्स को इस वर्ल्ड कप को उठाना है। चलिए मिलता हूं मैं आपसे नई वीडियो में नई अपडेट के साथ, तब तक देखते रहिए पहाड़ी ब्रदर्स। जय हिंद, जय भारत।